नमस्कार दोस्तों, मैं एस पी निषाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel technical Shivji Nishad. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं, ये दोस्तों यहाँ पे प्लम्बरिंग की फिटिंग हम करने आए हैं। और दोस्तों यहाँ पे पहले से जो फिटिंग है यूपीवीसी की फिटिंग है और यहाँ टैंक भी फिट है और यहाँ की जो फिटिंग है वो हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ से आपको किनारे किनारे यहाँ से लाइन गई हुई है, इस टंकी में लोडिंग के लिए आई है जो यहाँ से पाइप डाला हुआ है, वही हम आपको दिखा रहे हैं। आप यहाँ देख सकते हैं। फिर यहाँ से नीचे से ऊपर के लिए जो लाइन आई है तो ये अब जा रही है, जो हम जिस लाइन में हम फिटिंग करने वाले हैं वो आपको दिखा रहे हैं। इस लाइन से ये लोडिंग का लाइन है और यहाँ से ये सीपीवीसी की लाइन है जो आप देख रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ से ये जो है इस टैंक में हमको फिटिंग करना था, तो यहाँ हमने आप देख सकते हैं यहाँ नीचे की जो लाइन है ये कटी हुई है, आधा ये पौना की सीपीवीसी की लाइन है। आगे इसको जोड़ना है हमको। हमने यहाँ एक टी दिया हुआ है क्योंकि पहले यहाँ एल्बो लगा के सीधा लोडिंग में यहाँ पे लगा हुआ था, तो अब हमको आगे की एक लाइन लेना है। ये मोटर की लाइन है जो नेचुरल के पानी की लाइन है और ये टैंक जो है ऑलरेडी हमने पहले फिट किया था और सीपीवीसी की टोटल यहाँ पे फिटिंग है। आगे की जो फिटिंग करनी है वो हम आज आपको ये दिखा रहे हैं। अब यहाँ से जो दूसरे साइड में हमने एक आउटलेट लिया हुआ है, तो यहाँ से एक एक इंच की लाइन है, ओवर लाइन आप देख रहे हैं, यहाँ से एक इंच का लाइन जोड़ना था। ये हमने एक लाइन बनाई है जो टंकी की लाइन है और दूसरी जो पौना की लाइन आई है उधर से, वो पौना की लाइन है जो मोटर की लाइन है दोस्तों। तो आप बने रहिएगा वीडियो में और आपको मैं एक एक यहाँ पे आज एक्सप्लेन करूँगा और नए लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो है दोस्तों, इसलिए आप देखते रहिए। यहाँ से हमने डबल लाइन लिया हुआ है क्योंकि नीचे भी जहाँ कनेक्शन देना है वहाँ भी मोटर का भी लय रहेगा लाइन कस्टमर की डिमांड के हिसाब से और टंकी का भी लाइन रहेगा। दोस्तों हमने यहाँ पे सबसे पहले छेद फोड़ा है। इस छेद फोड़ने के लिए एक आपके पास ब्रेकर होनी चाहिए, तो उस ब्रेकर को हम बाद में दिखाएंगे आपको। तो ये ब्रेकर से हमने छेद किया हुआ है और ये हमने लाइन कंप्लीट कर दी है। जो वहाँ पे टी लगा हुआ था आप देख सकते हैं, आगे का लाइन हमने यहाँ से एल्बो लेके ये अब लाइन यहाँ जोड़ दी हमने और ये हम किनारे से ले लिए हैं। और ये जो दूसरी नीचे को लाइन गई है ये एक और वहाँ पे बाथरूम है, उसी में जो है यहाँ पे डाउन किया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें नीचे जो लाइन मोटर की आई है वो अलग से लिया हुआ है हमने। अब आगे की हम ये लाइन दिखा रहे हैं, ये हमने कंप्लीट किया है जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। इस तरह से हमने ये यहाँ पे हमने इसको डाउन किया हुआ है। ये आप दोनों लाइन देख सकते हैं, टंकी का भी लाइन और मोटर का भी लाइन। तो सीपीवीसी की यहाँ फिटिंग है दोस्तों और इस तरह से फिटिंग की है हमने। और आप अगर नए हैं तो आप देखते रहिए वीडियो को और आप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बने रहिएगा, आगे मैं आपको कुछ खास दिखाने वाला हूं क्योंकि आप शायद बोर हो रहे हैं। तो दोस्तों अब हम आपको जिस क्षेत्र में फिटिंग करने आए, सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा ये हमारा इंडिया दीपोत्सव न्यूज़ चैनल है, यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें और दोस्तों ज़्यादा में ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें।
और मेरा नाम एसपी निषाद है दोस्तों। ये तस्वीरें मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा आप अगर वीडियो देख के बोर हो रहे हैं तो हम जिस क्षेत्र में यहाँ पे आए हैं, ये टेरिस पे हैं हम लोग दो तीन माले का। यहाँ से पूरा नज़ारा आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ये बारी बिरुआ लगी है यहाँ पे, सब्जी की बारी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लोग काम कर रहे हैं। और इसी से यहाँ से पूरा संगम दिखाई देता है, केन बेतवा नदी का पूरा चिल्ला मदनपुर गांव दिखाई देता है। इसलिए मैंने आपको ये तस्वीरें दिखाई। ये ब्रेकर है। अब दोस्तों आगे जो है हम नीचे आए हैं और नीचे की फिटिंग आपको दिखाते हैं, जो फिटिंग हमको करनी थी। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ऑलरेडी है चार कनेक्शन यहाँ पे करने हैं हमको। तो आप सबसे पहले देख सकते हैं ऊपर से हमने यहाँ कटिंग किया ग्लैंडर से, और कटिंग करके झिरी उरी निकाल के हमने, और यहाँ से जो लाइन ड्रॉप की है हमने, मोटर का भी लाइन है इसमें, टंकी का भी लाइन हमने ड्रॉप किया है, और इस छत्ती को फोड़ के भी हमने यहाँ पे से हमने दो लाइन यहाँ देना है। एक जैसे बम्बई में भाड़े से मकान रहते हैं तो वहाँ एक मोहरी टाइप रहता है, वहाँ जैसी फिटिंग यहाँ करवाई है कस्टमर ने। उन्होंने कहा कि बम्बई में जो भाड़े के मकान रहते हैं उसमें कैसा फिटिंग रहता है, तो हमने वही जो है तरीका यहाँ पे अपनाया है और यही सेम हमने यहाँ किया है कि मोहरी में हमको दो कनेक्शन देना है, एक टंकी का, एक नेचुरल पानी का, और दो यहाँ पे एक सिंक दी हुई है छोटी सी, उसमें भी हमने डबल कनेक्शन दिए हुए हैं, एक मोटर का दिया हुआ है और एक टंकी का दिया हुआ है। और मोटर का लाइन इसलिए दोस्तों ज़रूरी होता है क्योंकि नेचुरल पानी मिलता है हमको, पीने का भी पानी उससे भर सकते हैं, ताज़ा पानी मिलता है, इसलिए मोटर का लाइन बहुत ज़रूरी होता है। हमने यहाँ पे एक बाईपास लगा दिया है जिसको बैंड कहा जाता है, ताकि लाइन जो है उसके ऊपर चढ़ रही थी, इसलिए ऐसा हमने यहाँ पे किया। और ये लाइन आराम से हम आगे निकाल के ले जाएंगे। हमने यहाँ पे एक एल्बो दिया पौना का और एक ये टी लगा दिया है क्योंकि हमको यहाँ एक लाइन डाउन करनी है। तो ये जो है दोस्तों ये मोटर की लाइन है, जो पौना का पतला पाइप आप देख रहे हैं, और दूसरा एक इंच का जो लाइन है वो है टंकी का लाइन है। तो यहाँ हमने रिड्यूस किया है, आप रिड्यूसर देख सकते हैं। यहाँ से हमने एक से पौना यहाँ बनाया है इस तरह से रिड्यूसर लगा के, और इसके बाद दोनों लाइनें जो है पौना की, यहाँ एल्बो दिया है और हमने एक टी यहाँ दिया है, जो ये टंकी का लाइन हमने डाउन किया है ये साइड में, और राइट साइड में हमने जो है मोटर का लाइन दिया हुआ है डाउन करके। और आप ख़ास बात ये ध्यान रखना है, कभी भी प्लम्बरिंग की फिटिंग है तो ऊपर से डाउन होना चाहिए, बल्कि नीचे से ऊपर को लाइन बहुत ले नहीं जानी चाहिए, क्योंकि ऊपर से जब डाउन होता है तो लाइन जाम होने का बिल्कुल चांस नहीं रहता है और पानी का प्रेशर भी अच्छा मिलता है। इसलिए हमने ऊपर से लाइन ला के हम नीचे को ही डाउन करते हैं। कभी बाई चांस ज़मीन से आप देख सकते हैं यहाँ की फिटिंग पूरी हमने कंप्लीट कर दी है। और ये आगे भी आप देख सकते हैं यहाँ भी डबल कनेक्शन है, यहाँ पे दो टैप यहाँ दिए हुए हैं, दो टैप वहाँ दिए हुए हैं मोरी में। ये किचन की लाइन है, तो ये जो राइट साइड में है ये है टंकी की लाइन, और लेफ्ट साइड में जो है मोटर का लाइन है।
यहाँ दोनों टैप के बीच में जो गैप है हमने छः इंच का रखा हुआ है, राइट छः इंच का, और दोनों जगह पे हमने छः छः इंच का ही गैप रखा हुआ है।